सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं विशेषण। तो चलिए सीखते हैं विशेषण किसे कहते हैं। इस बगीचे के चित्र को ध्यानपूर्वक देखेंगे बेटा, इसमें आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हमें रंग बिरंगे फूल, सुंदर सुंदर तितलियाँ, हरे भरे पेड़ पौधे नज़र आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं श्यामपट्ट कार्य। श्यामपट्ट किसे कहते हैं पता है आप सभी बच्चों को? श्यामपट्ट ब्लैक बोर्ड को कहते हैं बेटा। यहाँ पर देखेंगे कि हमने बगीचे में क्या-क्या देखा था। हमने वहाँ पर फूल देखे थे। फूल कैसे थे? रंग बिरंगे। तो रंग बिरंगे क्या है? विशेषण। लाल, गुलाबी, सफ़ेद, पीले, नारंगी, बैंगनी, ये सारे फूल देखे थे ना हमने। तो ये सभी क्या हुए? विशेषण। तितलियाँ, तितलियाँ कैसी थी? रंग बिरंगी। और घास कैसी थी? हरी हरी। तो रंग बिरंगी और हरी हरी क्या है? विशेषण। ये सभी हमें संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताएं बता रहे हैं। अर्थात वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। अब देखते हैं कि विशेषण के कितने भेद होते हैं। विशेषण के चार भेद होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सर्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण। गुणवाचक की श्रेणी में क्या-क्या आता है बेटा? अर्थात हम ये भी कह सकते हैं कि हम गुणवाचक की कैसे पहचान करेंगे, उसमें क्या-क्या हम ऐड कर सकते हैं, जैसे मोटा, पतला, गोरा, काला, ऊंचा, नीचा, अच्छा, बुरा, वीर, कायर, बहादुर, कमजोर, बीमार, स्वस्थ, सही, गलत, गोल, लंबा और सभी रंगों के नाम। ये सभी किसकी श्रेणी में आते हैं बेटा? गुणवाचक की श्रेणी में। अब चलते हैं संख्यावाचक की तरफ कि हमें संख्यावाचक विशेषण की पहचान कैसे करनी है। जैसे कुछ, दो, पाँच, सात, अर्थात कोई भी संख्या हो सकती है। ये सभी किसकी श्रेणी में आते हैं बेटा? संख्यावाचक विशेषण की श्रेणी में। समझ गए बच्चे? अब जो हमें मात्रा का ज्ञान करा रहे हैं वो क्या होते हैं बेटा? परिमाणवाचक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण में क्या-क्या आता है, चलिए देखते हैं। इसकी पहचान कैसे करेंगे। जैसे चार लीटर, दस किलोग्राम, दो तोला, पाँच टन, कुछ किलोमीटर, सात सेंटीमीटर, थोड़ा सा आदि। अब हमें क्या देखना है बेटा इसमें पहचानने के लिए, कैसे हम पहचान करेंगे कि संख्यावाचक और परिमाणवाचक में हमने कैसे पहचान करनी है? संख्यावाचक में हम केवल गिनती लेते हैं, लेकिन परिमाणवाचक में हम नाप तोल की वस्तुएँ ही ले सकते हैं। अब चलते हैं विशेषण के अंतिम भेद की तरफ़ कि सार्वनामिक विशेषण में क्या क्या लेते हैं। वह पर्वत, वे बच्चे, यह गाड़ी, उस तालाब, तुम्हारी बेटी, आप लोग आदि। इसमें हमें बेटा कैसे पहचान करनी है? यहाँ पर देखो वह वह मतलब संकेत हो रहा है किसी की तरफ़। वे वे भी संकेतवाचक है ना? वह, उस, तुम्हारी, आप, ये सभी क्या है? संकेतवाचक। और इसकी एक पहचान और भी है बेटा कि जो सर्वनाम है वो संज्ञा से पहले आ जाता है। यहाँ पर देखो वह क्या है? सर्वनाम। और संज्ञा क्या है? पर्वत। पर्वत से पहले क्या आया? सर्वनाम। ऐसे ही इन अन्य उदाहरणों में भी बेटा इसी तरह आप पहचान कर सकते हो कि सर्वनाम संज्ञा से पहले आता है।